नमस्कार, मैं हूं Saurabh Dwivedi और आप देख रहे हैं lallantop का खास चुनावी प्रोग्राम नेताजी घेरे में। बिहार में चुनाव है, गणतंत्र की जन्मस्थली में चुनाव है, उस ज़मीन पर चुनाव है जहां के एक आम वोटर को दुनिया के सबसे खास राजनीति शास्त्री के बराबर रखा जाता है। लेकिन इसके बावजूद बिहार की दशा और दिशा क्या है, समाज के अलग-अलग सूचकांकों पर, विकास के अलग-अलग सूचकांकों पर ये बात छिपी नहीं है। सियासत का समय है और ऐसे समय में सियासतदानों से बात। नेताजी घेरे में के इस एपिसोड के मेहमान NDA के नए सहयोगी और नई नवेली Vikassheel Insaan Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष mukesh sahni। बहुत बहुत स्वागत है आपका नेताजी घेरे में।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आपको।
ऐसा तो परिकथाओं में होता है, दंत कथाओं में, किस्सों में सुनते हैं कि लड़का घर से भाग गया, मुंबई चला गया। आप भी घर से भाग गए थे, ये सत्य है क्या?
जी जी हाँ, जी हाँ।
कितनी उम्र थी, क्यों भाग गए थे?
अठारह साल की उम्र था उस समय और हमारे घर पड़ोस में एक दोस्त थे, उनको घर से भागना था, तो मुझे बोला कि भागना है तो मतलब भागते हैं, तो हम भाग के
अरे ये भागना कोई वो थोड़ी था कि कंफर्ट चूरन लाना है।
मत उस समय मैं अठारह साल की उम्र में उतना तो ज़्यादा सोच नहीं सकते थे। और पढ़ाई करते थे जी हाँ, जी हाँ, दरभंगा में गांव में ही पढ़ाई करते थे।
क्या करते थे तब आप? पढ़ाई कर रहे थे दरभंगा में? कहाँ पे? हाँ।
और भागना है तो हम लोग भाग के रेलवे स्टेशन पहुंच गए और रेलवे स्टेशन पे देख रहे कि कहाँ जाना है, कौन ट्रेन आना है। तो पवन एक्सप्रेस डेढ़ बजे का टाइम था आने का और दिल्ली जाने वाला जो ट्रेन था वो चार बजे का था। तो हमने सोचा कि पहले निकल लेते हैं, तो हमने पवन एक्सप्रेस पकड़ के बॉम्बे पहुंच गए।
फिर बॉम्बे में कहाँ रहे, क्या किए?
बॉम्बे में हमारे जान पहचान के लोग रह रहे थे, जो हमारे गांव में रह रहे थे, वो लोग बॉम्बे में बिजनेस अपना काम करते थे छोटा मोटा। फिर उन्हीं के घर पे गए, फिर वहाँ से इन्फॉर्म किए घर वाले को कि हम बॉम्बे पहुँच गए। और फिर वहाँ पे आ, मतलब कुछ दिन रुके, इधर उधर घूमे, जॉब ढूंढे। फिर बगल में ही एक जॉब मिला, नौ सौ रुपये महीने पे जॉब मिला मुझे। नोवेल्टी जनरल स्टोर था, वहाँ पे जॉब मैंने किया, नौ सौ रुपये महीने पे नौकरी मैंने स्टार्ट किया।
हम्म। फिर ये फिल्म इंडस्ट्री में कैसे आ गए?
और तो वहाँ पे ही मतलब मैं जिस नोवेल्टी में जॉब कर रहा था उसके बगल में ही एक फ़ोटो फ्रेम का शॉप था।
हम्म।
तो वो थोड़ा जो दुकानदार जो था वो थोड़ा घूमने फिरने टाइप के लोग थे और जनरली वहाँ पे सीनियर सिटीजन काफ़ी लोग आते थे कि फ़ोटो फ्रेम भगवान का, देवी देवता का फ़ोटो बनाना या कि कोई गुजर गए उनका फ़ोटो फ्रेम सब बनाना। तो वो बार बार घूम के चले जाते थे। तो मैं वहाँ पे बगल में रहने से मैंने देखते देखते मैं वो काम सीख लिया था, ग्लास कैसे कट कटिंग करते हैं, कैसे उसको फिट करते हैं, तो वो काम मैंने देखते देखते सीख लिया था। तो कभी कभी मैं वो दुकानदार को मैं हेल्प कर देता था, वो काम कर देता था और सामने वाले को हेल्प कर देता था। उसके बदले में वो नाश्ता वगैरह सब खिलाते थे, तो हम भी, हमारा भी काम हो जाता था।
हम्म।
उसके बाद फिल्म देवदास बन रहा था, तो उस उस सेट का डिजाइनर नितिन देसाई थे, संजय लीला भंसाली का फिल्म था।
हम्म, हम्म,
तो उनको सेट पे वर्कर चाहिए था काम करने के लिए, ग्लास कटिंग करने के लिए कोई कारीगर चाहिए था, और बड़े पैमाने पे चाहिए था, पचास सौ लोगों को चाहिए था। तो वो पूरा बॉम्बे में ढूंढ रहे थे तो ढूंढते ढूंढते हमारे शॉप पे आए तो वो बोले कि हमें फिल्म सिटी में कुछ लोगों को काम कराना है और एक दिन का पाँच सौ रुपया देंगे। तो हमें बहुत अच्छा लगा क्योंकि मैं बॉम्बे जब गया था तो हमारे बगल में ही फिल्म सिटी है, दो तीन किलोमीटर दूर पे। तो मैं कई बार कोशिश किया फिल्म सिटी घुसने का, लेकिन मुझे गेट पे से ही भगा दिया जाता था।
ये 2000 2001 का बात है, 2001-2 का।
2000 की बात है ये।
हम्म।
तो गेट पे से ही भगा दिया करता था। तो मुझे मौका मिला कि चलो यही बहाने हम फिल्म सिटी भी घूम लेंगे, तो भीतर घुस जाएंगे।
शीशा काटने के बहाने भीतर घुस जाएं। हाँ।
तो फिर मैं रेडी हो जाता हूँ पाँच सौ रुपया रोज़ पे काम करने के लिए और मैं उनके साथ फिल्म सेट सिटी सेट पे पहुँचता हूँ और वहाँ पे मैं काम करना चालू कर देता हूँ और बहुत मेहनत करने लगता हूँ और फिर जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी हमको देते थे और उसको मैं टाइम से पहले मैं काम कर देता था। और जो हमारे सीनियर थे तो फिर हम इतना अच्छा काम करने लगे कि लोग मुझे वहाँ पे सीनियर बना दिए, इंचार्ज बना दिए।
नितिन देसाई की कंपनी में?
जी हाँ, नितिन देसाई आर्ट डायरेक्टर थे और वो एज ए लेबर बन के हम वहाँ पे काम कर रहे थे और प्रोडक्शन हाउस के अंदर में। तो फिर वो वहाँ पे मतलब बाय नेम मुझे नितिन देसाई जी जानने लगे हैं उसी समय में और संजय लीला भंसाली समझने जानने लगे और कोई भी काम होता था तो बाय नेम मुझे ही बुला के वो काम सौंपते थे कि मुकेश कल ये रेडी हो जाना चाहिए। तो मैं वहाँ पे फिर इंचार्ज बन गया, सुपरवाइज़र बन गया एक महीने के अंदर ही। फिर मैं वहाँ वहीं सेट पे मैं कॉन्ट्रैक्टर बन गया। कुछ काम मैं कॉन्ट्रैक्ट ले लेता था कि ये काम इतने पैसे में रेडी कर देंगे और फिर वो मैं करने लगा। उनको जो सामान उनको चाहिए था, ग्लास चाहिए था, पेंट चाहिए था, जो भी सामान लगता था तो हम परचेस बाहर से करके और अपना बिल वहाँ पे जमा करके और थोड़ा अपना भी प्रॉफिट लगा के मैं बिलिंग कर लेता था।
हम्म। हम्म।
तो वहीं से फिर मैं अपना स्टार्ट हुआ। तो
तो आपकी शाहरुख, ऐश्वर्या और इनसे भी मुलाकात होती थी?
जी हाँ, जी हाँ, मैंने फ़ोटो खिंचाया उस समय में और मुलाकात सेट पे जब काम कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है, तो हम तो एक लेबर थे तो उतना ये नहीं था, लेकिन हमने उस समय में इंटरेस्ट लिया था कि मैं फ़ोटो खिंचाऊँ।
हाँ।
तो शाहरुख जी से भी मैंने फ़ोटो उस समय में खिंचाया था, ऐश्वर्या राय जी से भी मैंने फ़ोटो मैंने लिया था, तो अच्छा लग रहा था। फिर मैंने देखा कि नौ सौ रुपये महीने का नौकरी और यहाँ पाँच सौ रुपये रोज़ का, तो काफ़ी बड़ा फ़र्क रहा।
हम्म।
तो फिर मैं उस सेट पे उस फिल्म में अच्छा पैसा मैंने कमाया भी। उसके बाद फिर मैंने सोचा कि इसी फील्ड में काम करेंगे।
तो फिर फिल्म इंडस्ट्री में जम गए।
फिर फिल्म इंडस्ट्री में मैं जम गया।
अच्छा, ये फिल्मों की एक बड़ी खास चीज होती है मुकेश जी, नाटकीयता, ड्रामा।
जी
एक ड्रामेटिक मोमेंट पिछले कुछ दिनों में बिहार की राजधानी पटना में हुआ, जब RJD अपना अलायंस डिक्लेयर कर रहा था और एकदम से बीच press conference में आप उठे, आपने कहा मेरी पीठ में छुरा घोंपा गया, इस आशय की बात कही और उठ गए।
जी
तो ये ड्रामा कई लोगों ने कहा कि पूर्व नियोजित था, स्क्रिप्टेड था, कई लोगों ने कहा कि अचानक से हुआ। क्या हुआ था press conference में?
नहीं देखिए, एलिगेशन लगाने के लिए, आरोप लगाने के लिए लोग लगा सकते हैं, लेकिन अगर वो उसको सही तरीके से अगर समझे, अगर मुझे सही तरीके से जाने, तो उनको अंदाज़ा मिल जाएगा कि मैं कभी भी इस तरीके से मैं काम नहीं करता हूँ और मैं हमेशा संघर्ष चुनता हूँ।
हम्म।
मैं मुंबई में मेहनत मजदूरी करके मैं एक कामयाब बिजनेसमैन, मैं वहाँ पे सफल बन गया। मैं फिल्म प्रोड्यूस कर किया, मैंने वहाँ पे बड़े कंपनी, प्राइवेट कंपनी मैंने बनाया और बड़े लंबे मैंने वहाँ पे काम किया और फिर वहाँ से मुड़कर मैं बिहार आता हूँ और मैं, मेरा जिद ही है कि मैं राजनीति में खड़ा हो जाता हूँ।
हम्म हम्म हम्म।
मैं तो सोशल काम करते करते फिर यहाँ पे मैं पहुँच जाता हूँ। तो 2018 में मैं एक पॉलिटिकल पार्टी बनाया।
उस जर्नी पे हम विस्तार से बात करेंगे। press conference में क्या हुआ? आपको पहले से पता नहीं था कि सीट का शेयरिंग क्या होना है?
press conference पहले से पता है, दो रोज पहले हम तेजस्वी प्रसाद यादव जी से मिलते हैं घर पे और दो महीना पहले भी पूर्व में भी बात क्लियर हो जाता है कि 25 सीट और डिप्टी सीएम हम आपको देंगे, अति पिछड़ा के नाते डिप्टी सीएम और 25 सीट हम आपको देते हैं। ऐसे मेरी डिमांड तो बहुत ज़्यादा था, लेकिन हमने बोला कि
क्या था आपका डिमांड?
अभी हमने लोकसभा के बाद हमने उपचुनाव लड़ा और 15% वोट हमारे पार्टी को अकेले अपने दम पे आता है और एक सीट को लेकर हम लोग लड़ जाते हैं, आपस में दोस्ताना संघर्ष करते हैं और पच्चीस पंद्रह परसेंट हमारे वोट मिल जाते हैं और पैंतालीस परसेंट में सरकार बन जाते हैं।
हम्म।
अगर उसके अनुकूल अगर अनुपात सोचते तो हमारे पास 80 सीट होता है, लेकिन उसके बावजूद भी हमने कहा कि हमारे चुनाव आयोग का गाइडलाइन है कि हमको 10% सीट हमको बिहार में लड़ना ही है, तो 25 सीट पे हमें मिनिमम लड़ना है, उसके ऊपर आप जो सीट दे दो उस पर हम रेडी हो जाएंगे और डिप्टी सीएम कि इस पर माहौल बनेगा और फिर हमारी सरकार बनेगा।
हम्म।
तो इस चीज़ पे दो महीना पहले उन्होंने कंफर्म कर दिया कि ठीक है 25 सीट और डिप्टी सीएम हम आपको देते हैं। तो हमारे उसके बाद मिलना जुलना जारी रहा। फिर दो रोज़ पहले भी हम मिलते हैं, उसमें भी बात होता है कि इतना सीट आपको दे रहे, इतना उनको दे रहे, इतना उसको दे रहे, सारा चीज़ गिनती में हो रहा है, हमारे पास 122 120 बच रहा है।
हम्म।
तो मतलब ठीक है, आधे सीट आपको बच रहा है, काफ़ी है। और तो इस तरीके से सारे बातें हुए। ऐसे भी बात हुआ कि कांग्रेस को छोड़ देते हैं, हम लोग साथ में लड़ते हैं। तो हमने निर्णय लिया कि नहीं, उनको छोड़ना उचित नहीं होगा, थोड़ा सीट में आप देख लीजिए क्या कर सकते हैं, लेकिन रखना जरूरी है। तो ये सारी चीज़ें हमसे डिस्कशन भी कर रहे थे, सारी चीज़ हमें यहाँ तक है कि आप मायावती से बात कीजिए, उनको ले लेते हैं और कांग्रेस को छोड़ देते हैं। हमने मायावती के इधर भी हमने बात किया।
किससे बात हुई आपकी मायावती के?
मायावती में मतलब उनके जो नेशनल कोऑर्डिनेटर होते हैं गौतम राम जी, उनसे मेरा बातचीत हुआ कि गठबंधन में आने के लिए।
हम्म। हम्म।
तो तेजस्वी ने हमें बोला था कि पंद्रह बीस सीट हम दे सकते हैं, इतना आप ऑफर कीजिए। तो हमने वो उतना ऑफर भी उनको किया, तो उनका इंटरेस्ट था कि ज़्यादा से ज़्यादा सीट चाहिए।
हम्म।
तो बात मतलब ठोसले नहीं पहुंच पा रहा था,
मायावती जी के यहाँ से क्या आया मैसेज फिर कि नहीं नहीं ज़्यादा सीट चाहिए, तो बात खत्म हो गई।
ज़्यादा सीट चाहिए, तो बात ख़त्म चल ही रहा था और हमारा इंटरेस्ट था कि कांग्रेस रहे, तो बहुत ज़्यादा हम दिल तेजस्वी का भी हो गया, लेकिन वो अभी हमें नहीं पता, लेकिन मुझे तो जो काम दिए थे मैं वो काम कर रहा था।
अच्छा, तेजस्वी का इंटरेस्ट नहीं था? नहीं, आप बोल रहे हैं ना कि तेजस्वी ये कह रहे थे कि कांग्रेस को छोड़ देते हैं।
हाँ, ये उन्होंने बहुत बोला और फिर मुझे ये काम भी दिया कि आप ये बात कीजिए। और मैंने बसपा में जो उनके नेशनल कोऑर्डिनेटर है गौतम राम जी, उनसे मैंने बात भी किया और सीट पे कुछ बातें भी चल रहे थे, लेकिन हमने ठोसली बहुत ज़्यादा मजबूती से हमने काम नहीं किया, इसलिए क्योंकि मुझे पूरा इंटरेस्ट था कि कांग्रेस पार्टी को हमें हमारे गठबंधन में रखना है।
क्यों? कांग्रेस के आने से क्या समीकरण बेहतर होते?
समीकरण बेहतर रहते, पुराने साथी हैं, उनको छोड़कर हम लोग आगे बढ़ेंगे वो मैं उचित नहीं समझ रहा था, ठीक है।
हम्म।
और मुझे तो पच्चीस सीट ही मिल रहा है, तो हम अपने किसी का सीट कम करा के मुझे क्या फ़ायदा मिलने वाला है।
हम्म।
तो मैंने उतना इंटरेस्ट नहीं ले रहा था कि वहाँ पे रहना है कांग्रेस को।
हम्म हम्म। अच्छा, ये फॉर्मूला लोगों को अटपटा लग रहा था कि कांग्रेस साठ पर लड़ रही है और डिप्टी सीएम की दावेदारी नहीं कर रही, और आप पच्चीस पे लड़के कह रहे हैं कि मुझे डिप्टी सीएम चाहिए।
तो मैंने सीट पे कॉम्प्रोमाइज़ किया था और उसके बाद डिप्टी सीएम अति पिछड़ा के नाते हमें इस डिप्टी सीएम के जगह मिल रहा है, हाँ डिक्लेयर हो, ताकि एक मैसेज जाएगा अति पिछड़ा के बीच में।
हम्म। कि चुनाव के पहले डिक्लेयर हो।
और उसके बाद राष्ट्रीय जनता दल RJD कभी नहीं चाहेगा कि कांग्रेस पार्टी बिहार में एस्टेब्लिश हो, उसको डिप्टी सीएम दे दे या ज़्यादा सीट जीत के आए, वो राष्ट्रीय जनता दल कभी नहीं चाहेंगे।
हम्म।
जब भी चाहें सोचेंगे कि उनको हम कम से कम निपटा के रखें, बिहार में बड़े लीडर उनमें नहीं होने दे। तो ये उनकी सोच है और आगे भी रहेंगे। तो मेरा ये सारे चीज़ें था कि मेरे साथ बात हुआ और फिर उसके बाद दो दिन पहले भी बातचीत हुआ। उसके बाद जिस रोज़ press conference था उस रोज़ मैं साढ़े बारह बजे उनके घर पे पहुंच जाता हूँ, बुलाते हैं, मैं साथ में लंच भी करते हैं, हम लोग नाश्ता वगैरह सब करते हैं। और फिर जब निकलने लगते हैं, चार बजे का press conference होता है, फिर वो कांग्रेस पार्टी की तरफ से उनके लीडर लाने में लेट हो रहा था फ्लाइट, इसके लिए वो पाँच बजे कर दिया जाता है। और जब हम चार बीस में आ, निकलने का कोशिश करते हैं आवाज़ से, तो चार बज के बीस मिनट पे हमें तेजस्वी मिलते हैं और वो मुझे एक सूची दिखा रहे हैं कि इसको इसको इतना इतना सारी चीज़ें कर रहे हैं, इतने इतने सीटें सब कर रहे हैं।
उनके आवाज से,
तो मेरे लिए जब बात हुआ तो बोले कि कल कर लेंगे आपका सीट का नाम का, हमारे पास इतना हो जाएगा, कल कर लेंगे। मतलब कल मतलब सबके आप कर रहे हैं और मेरा कल क्यों करेंगे? तो उन्होंने कहा कि कल कर लेते, कोई इशू नहीं है। तो मतलब ठीक है, नंबर आप कल इशू कर लीजिए, लेकिन डिप्टी सीएम का घोषणा कर दीजिए आज, एटलीस्ट आपका भी सीएम का चेहरा लॉन्च हो रहा है तो डिप्टी सीएम भी हो जाएगा, तो एक अच्छा मैसेज जाएगा। तो नहीं नहीं ठीक है, कल हम कर लेते, दोनों एक साथ में कर लेंगे। तो मुझे थोड़ा अटपटा लगा, डॉट लगा,
कि जब सारे अनाउंसमेंट आज हो रहे हैं तो फिर कल पे क्यों टाल रहे हैं?
तो मेरा क्यों कर रहे हैं? तो मैंने आ, तो भी मैंने चलो ठीक है, अभी दस बारह घंटे की बात है, शाम हो ही गया, कल में कितना टाइम लगेगा, कल भी कर लेंगे। और मैं वो उस हिसाब से मैं वहाँ से निकला। लेकिन मेरे मन में पचास तरह के सवाल चल रहे थे, उससे पहले भी चल रहे थे, क्योंकि मैंने सिमरी बख्तियारपुर में पंद्रह परसेंट वोट लाया और अति पिछड़ा वोट मेरे पास आने के कारण क्या हुआ, वहाँ पे NDA चुनाव हार जाते हैं और RJD अपने दम पे चुनाव जीत जाते हैं। तो हमें ये इस तरीके से था कि ये लास्ट मोमेंट मुझे ढकेल देंगे कि आप अकेले लड़ जाओ ताकि पूरे बिहार में NDA का चुनाव हरा के और हमें फ़ायदा मिल जाए। तो ये सब मेरे दिमाग में चल रहा था, पहले भी चल रहा था और बाद में भी चलने लगा। तो भी हम एक्सेप्ट करके निकल आए।
फिर press conference में बैठते हैं और हम लोग ज्वाइंट हैंड करके सारा चीज़ press conference सारे चीज़ जो प्रक्रिया है वो सारे पे हम लोग कर रहे हैं। उसके बाद जब नंबर घोषणा होता है तो फिर वहाँ पे दो तीन दिन का टाइम ले लेते हैं। जो बात हुआ कि कल करेंगे वो दो से तीन दिन का समय ले रहे हैं और फिर वो समय भी नहीं है, लास्ट आवर में जाके हम लोग घोषणा कर रहे हैं। तभी मुझे लगा कि ये कुछ तो हमारे साथ गेम कर रहा है और मेरे साथ चीटिंग करने का इनका पूरा निर्णय हो चुका है। और फिर मैं तभी का तभी उठ जाता हूँ, जैसे तीन दिन का नाम लेते तो मैंने बोल देता हूँ कि भाई मेरे साथ चीटिंग किया जा रहा है।
कई लोगों ने कहा कि तभी आपके फ़ोन पे एक मैसेज भी आ गया था कहीं से।
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं है। और हाँ, बहुत सारे पॉलिटिकल पार्टी के लोगों को का फ़ोन आने लगा, धन्यवाद दे रहे हैं कि आपने बहुत मर्द वाला आपने काम किया। हमारे पार्टी के भी टॉप लीडरशिप जितने भी लोग हैं सारे लोग हमें धन्यवाद दे रहे हैं कि आपने जगह पे डिसीजन किया, ये आपके साथ गद्दारी कर रहा था, समथिंग समथिंग सारे चीज़ लोग बोल रहे थे। और हमने वहाँ से निकल के और मैंने नेक्स्ट डे press conference करता हूँ, सारे चीज़ें इशू बताता हूँ कि ये ये चीज़ें है। मैं बहुत मजबूरी के साथ उनके साथ मैं हमेशा राजनीति किया, हमेशा उसको आगे करने का काम किया, लेकिन ये सब पब्लिक डोमेन में बोलने वाली चीज़ें नहीं था।
क्यों किया तेजस्वी ने ऐसा आपके साथ?
उनके मन में दो ही चीज़ प्लान होगा, एक तो लास्ट मोमेंट पे लेके जाएंगे, सीट कम करेंगे, डिप्टी सीएम कम शायद आगे पीछे करेंगे और मेरे कंडीशन पे हमारे साथ रख के राजनीति कराएंगे। ये उनके पास एक पहला ऑप्शन होगा, ये सोच होगा कि हम अपने कंडीशन, क्योंकि उसको वो नहीं चाहेगा कि अति पिछड़ा का बेटा बढ़ जाए, फेस चमक जाए, वो डिप्टी सीएम बन जाए, ताकि हमें भविष्य में हमें टक्कर दे।
हम्म।
तो उनके मन में ये तो डर हमेशा रहता ही है। अब देखिए लोकसभा में एक सीट कन्हैया जी को नहीं दी है, तो सिर्फ उनके मन में यही डर है। तो एक वो हो सकता है, या दूसरा कि उन्होंने देखा कि हम उपचुनाव लड़े और पच्चीस हज़ार बीस हज़ार वोट हमारे पास हर विधानसभा में, अगर मैं उसको काट लेता हूँ, उनको मालूम है कि ये आदमी जो एक बार डिसीजन ले लेता तो ले लेता है, तो वो अगर काट लूँगा तो उसका ईजिली उनके बहुत जगह सीट उनका जीत हो जाएगा। तो वो ए, एक उनके पास विचार होगा कि ये अचानक अपना चले जाए, तीसरा मोर्चा या कहीं से कुछ भी बना ले और सब पूरे बिहार में हमको फ़ायदा पहुंचा दे।
इसलिए ऐसा फिर आपकी NDA में किससे बात हुई?
जी।
आपने फ़ोन किया या वहां से फ़ोन आया?
बात नेता लीडर से तो चालू ही था, बका सब धन्यवाद वगैरह सब दे रहे थे, तो फिर दिल्ली
किससे? अरे नाम दर्शक ना बहुत, दर्शक ये चाहते हैं कि उनके जो नई जमात के नेता हैं, नई पीढ़ी के नेता हैं, वो खुलकर संवाद कर रहे हैं इलेक्टोरेट के साथ।
जी नहीं ठीक है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी चीज़ें हैं उसको सार्वजनिक करना उचित नहीं होगा। हाँ, लेकिन मेरा गृह मंत्री श्री अमित शाह जी से दिल्ली में मुलाकात हो रहा है और फिर वहाँ पे हाँ, press conference के बाद बात ऐसा हुआ कि मुलाकात करना है और हमारे गठबंधन में आप आ सकते हैं, तो मैं इंटरेस्ट लेता हूँ कि ठीक है।
ये press conference के बाद की बात है। पुराना परिचय भी था 2014 का।
पुराना परिचय भी था, तो मैं दिल्ली पहुंचता हूँ press conference ख़त्म करने के बाद, क्योंकि मैं यहाँ पे सूची ऑलरेडी बयालीस तैंतालीस कैंडिडेट का रेडी कर लेता हूँ रात भर में।
अच्छा जी। हम्म।
आ, मेरा क्लियर था कि मैं अकेले अपने दम पे पूरे बिहार में चुनाव लड़ूंगा या तीसरा मोर्चा बड़े पैमाने पे बने।
हम्म। हम्म।
तो उस समय में ये प्लॉटिंग चल ही रहा था, सा, सारे लीडर से हम लोग बात कर रहे थे, उपेंद्र कुशवाहा जी या पप्पू जी, तमाम ऐसे नेता से हम लोग गठबंधन टूटने के बाद बात कर रहे थे और जारी था।
हम्म।
और उसके साथ साथ हम लोग सारे काम भी कर रहे थे। उतने में दिल्ली से भी फ़ोन आया कि हमें साथ में आना चाहिए, साथ में काम राजनीति करना चाहते, मिलना नहीं चाहते, ये तो दिल्ली जाके पता चला।
अमित शाह मिलना चाहते हैं।
फिर मैं दिल्ली जाता हूँ और बात होता है तो गृह मंत्री साहब से मुलाकात होता है और उन सीट पे बात होता है तो जो सीट लास्ट मोमेंट पे मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं रहता है तो वो अपने कोटे से ग्यारह सीट और एक एमएलसी का उनका ऑफ़र होता है और मुझे लगता है कि इस जगह पे हमें सर्वाइव के लिए हमें साथ आना चाहिए।
ये भी कई लोग कह रहे हैं कि जो नेताजी तेजस्वी से 25 सीट पर भिड़ गए, अभी आपने कहा हमारी बयालीस तैतालीस की सूची थी और फिर वो आखिरी में BJP के साथ 11 पे राजी हो गए।
जी। हम्म। नहीं देखिए, वो तो बयालीस हम जब अकेले लड़ रहे हैं तो वो सूची हम बना रहे थे कि अकेले लड़ना है तो 243 सीट पे लड़ना है।
हाँ। हम्म।
और जब हम वहाँ पे 25 की बात था तो वो तो उन्होंने लास्ट मोमेंट पे खंजर भोंक दिया पीठ में। हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं बचा, कोई विकल्प नहीं बचा।
विकल्प नहीं बचा।
मैं तो धन्यवाद दूंगा माननीय देश के प्रधानमंत्री narendra modi जी को और गृह मंत्री अमित शाह जी को कि एक पिछड़ा का बेटा को लास्ट मोमेंट पे भी उन्होंने गले लगाया और इतना बड़ा सम्मान हमें ग्यारह सीट दिया। ठीक है, हमारे लिए कम है, लेकिन ऐसा ऐसे समय पे मैं मानूंगा कि बहुत ज़्यादा है।
अच्छा, आप अभी narendra modi को धन्यवाद दे रहे हैं, लेकिन ठीक सवा साल पहले लोकसभा चुनाव में आप उन्हीं narendra modi को कोस रहे थे जब आप खगड़िया से चुनाव लड़ रहे थे।
जी। जी हाँ। जी हाँ, उस समय में हम पॉलिटिकल पार्टी बनाए, गठबंधन में लालू जी की विचारधारा से हम प्रभावित होकर उनसे गठबंधन हम किए। और राजनीति में आप जब जिस खेमा में हैं आप खुद को चुनाव जीतना चाह रहे हैं, क्योंकि हम 2014 में भी और 15 में भी भारतीय जनता पार्टी के साथ हम काम किए, उनको हमने पूरे बिहार में मदद की है। और एक ही उद्देश्य था कि जो निषाद समुदाय है, फिशरमैन कम्युनिटी है, उनको आर्थिक स्थिति से जो ख़राब है उसको बाहर निकाला जाए और जो रिजर्वेशन है निषाद समाज को, फिशरमैन कम्युनिटी को बंगाल में और दिल्ली में एससी का आरक्षण मिल रहा है, लेकिन बिहार में हम लोगों को अति पिछड़ा में रखा गया है।
हम्म।
तो हमारी ये डिमांड था कि इस पे हमें काम करना है और ये बात हमारे उस समय में भी बातचीत हुआ था जब दो हज़ार हमने बिहार से कैबिनेट से पास करा के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश जी ने 2015 में भेज दिए, इस पर संवाद हो रहा था, लेकिन हमें 2017 तक हमें लगा कि ठोसली नहीं हो रहा, तो अब फिर मैंने एक अलग रुख लिया और मैं दूर होकर मैं एक पॉलिटिकल पार्टी बनाया।
लेकिन BJP तो इस पर राजी नहीं है।
मैंने ये सोचा कि जो काम हम दूसरे पॉलिटिकल पार्टी को कह रहे हैं करने के लिए, वो काम तो हम भी कर सकते हैं, उस जगह पे पहुंचने की आवश्यकता है। तो मैंने
नहीं, एक्चुअली जनता मुकेश जी यही पूछ रही है कि 2019 में आप आके कहते हैं हमारे बीच कि narendra modi खराब हैं, अब आप 2020 में आके कह रहे हैं नहीं narendra modi अच्छे हैं, देखिए हम अब हम, हम उनके साथ हैं।
जी। अभी तो मैं अच्छे इसलिए कहूँगा कि आज एक पिछड़ा का बेटा को पीठ में खंजर
हाँ, मतलब जो आप, जो आपको सीट दे वो ठीक है।
नहीं, खंजर भोंकने के बाद जो हमारा हमने जिनको दोस्त बनाया वो तो हमारे पीठ में खंजर भोंक दिए।
हम्म,
अब उस समय में अगर मलहम लगाने के लिए कोई आ जाए तो मैं तो उसको दोस्त भी मानूंगा।
तो वो दोस्त हुआ। अच्छा, ये बात बिल्कुल आपने ठीक कही, लेकिन यही बात आप इसके ठीक उलट कह रहे थे 2018 के पहले।
जी जी।
तब आप कह रहे थे कि BJP ने मुझसे मदद ली, लेकिन मेरे लिए कुछ नहीं किया, खंजर भोंका। एग्जैक्टली इसी तरह से आप बात कर रहे थे कि चौदह में मैंने BJP की मदद की, पंद्रह में मदद की, अभी आपने फिर बोला।
जी।
क्या हुआ था चौदह पंद्रह में? आप ये बताइए कि आपकी वहां पे आ, कंपनी चल रही थी मुंबई में, फिर पॉलिटिक्स में अचानक कैसे आना हुआ?
चौदह पंद्रह में, चौदह पंद्रह में जी। मैं पॉलिटिक्स में आया, सामाजिक काम करते करते मैं निषाद सम्मेलन किया 2014 में।
निषाद सम्मेलन किया आपने। हम्म।
मुझे नहीं पता था कि लोकसभा चुनाव होना है और उस समय उसके बाद जो स्थानीय कैंडिडेट थे जैसे कीर्ति आज़ाद जी थे या JDU से संजय झा थे या और भी RJD से फातमी साहब थे, ये लोग अप्रोच करने लगे कि हमें मदद कीजिए और आप मदद कीजिएगा तो हम चुनाव जीत लेंगे। तो उस समय मैंने कहा कि हमें उस समय में देखा हमने बिहार में कि मोदी जी के बारे में अति पिछड़ा का बेटा है और देश में का विकल्प देने के लिए कर रहे हैं। उस समय में टू जी बहुत सारा अलग अलग स्कैम नज़र आ रहा था, जबकि राजनीति से मुझे उतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं था।
अच्छा।
तो लेकिन मैं देखा कि एक चलो एक देश में एक अच्छी सरकार बनना बनाने के लिए मोदी जी हैं और बहुत अच्छा प्रचार वगैरह सब हो रहा था, तो हमने भारतीय जनता पार्टी को मदद करने के लिए मैंने निर्णय लिया।
हम्म।
और उस समय में हमने बात रखा था कि ये ये चीज़ें पे आपको काम करना है कि फिशरमैन को आपको आरक्षण देना है। दूसरा जो चुनाव उस समय में प्रदेश अध्यक्ष मंगल पांडे जी थे, बिहार प्रदेश के अध्यक्ष, उनसे बातचीत हुआ था।
किससे बात हुई थी आपकी ये सब? जी, जो अभी स्वास्थ्य मंत्री हैं नीतीश सरकार में।
अभी स्वास्थ्य मंत्री हैं।
हाँ।
तो आरक्षण दिलाना है, बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिलाना है और निशा
आपको लगता है कि मंगल पांडे इस तरह की पॉलिटिकल प्रॉमिस करने की पोजीशन में थे?
मुझे इतना आइडिया नहीं था उस समय में।
अच्छा।
उस समय में राजनीति का उतना मुझे ये नहीं था। हमें लगा कि
और निषाद सम्मेलन का आइडिया कहाँ से आया? क्योंकि everybody said that it's a political move. एक मुंबई में दरभंगा का लड़का है, एक बड़ा एंटरप्रेन्योर बन गया, फिल्म इंडस्ट्री में नाम बन गया, फिर वो ऑल ऑफ अ सडन आते हैं और एक बड़ा सम्मेलन कर रहे हैं जिसमें खूब जुटान होता है।
हाँ। मैं पहली बार मुंबई में जब मैं पहुंच गया उसके बाद नौ साल तक मैं बिहार नहीं आया। सिर्फ एक बार मैं बिहार आया था मेरे मैरिज के लिए, उसके अलावा मैं बिहार नहीं आ रहा था।
हम्म।
मैं छठ पूजा के लिए मैं बिहार आता हूँ 2009 में, और फिर जब नौ में मैं बिहार आता हूँ तो लोगों से मैं काफ़ी कनेक्ट होता हूँ, मुझे अच्छा लगता है, लोगों का सम्मान मिलता है, सहयोग मिल रहा है, आशीर्वाद मिल रहा है, अपनापन का एहसास होने लगता है, तो मुझे काफ़ी अच्छा लगता है।
हम्म।
फिर मैं लगातार मैं बिहार आना चालू कर देता हूँ। मैं 2010 में फिर एक सहनी समाज कल्याण संस्था करके एक संगठन में बनाता हूँ और उस संगठन के बैनर तले हम लोगों को मदद करते हैं और बिहार में घूम के अलग अलग लोगों को सहयोग करते हैं, चाहे बच्चे को पढ़ने के लिए हो या स्कूल हो या कॉलेज हो या मंदिर हो या मस्जिद हो, हर किसी को मदद हम करते हैं।
हम्म। हम्म।
और धीरे धीरे मुझे थोड़ा सामाजिक में रुचि बन जाता है।
हम्म।
2013 में हमारे समाज के ही लोग कुछ लोग आते हैं घर पे और प्रस्ताव रखते हैं कि समाज के लिए कुछ आपको एक सम्मेलन करने के कर करवा दीजिए और उसमें पचास हज़ार एक लाख रुपया खर्चा होगा।
हम्म। हम्म।
तो मैं इजीली अप्रूवल दे देता हूँ कि ठीक है आप कीजिए और मैं आपको ये डोनेशन देने के लिए तैयार हूँ।
तो वो कार्यक्रम बाद में डिसाइड होता है, बड़ा हो जाता है। और क्योंकि मैं सोचा कि बड़ा अच्छा से स्टेज बनाओ, बढ़िया से कार्यक्रम हो, पूरे प्रचार हो, तो ये सारे चीज़ मैं बॉम्बे में रहा हूँ तो ये सब चीज़ें मुझे जानकारी था, क्योंकि फिल्म अगर आपको चलाना है तो पब्लिसिटी ज़्यादा से ज़्यादा करना है, तो मुझे ये सब का ज्ञान था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मतलब चलो पैसा पचास हज़ार लाख दो लाख पाँच लाख रुपया कोई मायने नहीं रखता था मैं, तो मैंने बोला कि अच्छे से तरीके से करो।
हम्म।
और फिर उन्होंने सारे लोग मिलके डिस्ट्रिक्ट लेवल पे अच्छा सम्मेलन उन्होंने किया और लाखों लोग, मतलब सत्तर पचहत्तर हज़ार लोग वहाँ पे पहुँच गए दरभंगा राज मैदान में।
हम्म। हम्म। हम्म।
और, और काफ़ी मैं उस समय में डिस्ट्रिक्ट लेवल पे मैं फेमस था कि एक मछुआरा का बेटा, मल्लाह का बेटा और गांव में से मतलब बॉम्बे में जाके के अच्छा एस्टेब्लिश है।
हम्म।
तो उस नाते लोग देखने के लिए भी हमें आए कि कौन है।
तो वो पदवी जो जुड़ती है आपके नाम के साथ son of mallah, वो वहीं शुरू हुई, उसी सम्मेलन से?
जी हाँ, वहीं पे, वहीं से जुड़ते हैं। तो जनरली उस समय में क्या हो गया था कि मैं जो काम कर रहा था, तो ये काम सीनियर सिटीजन लोग करते हैं पचास साल साठ साल की उम्र होने के बाद, मैं वो तीस साल की उम्र में मैं कर रहा था। और लोगों को लगने लगा कि इतने कम उम्र में समाज के लिए इतना सर सब चीज़ कर रहे हैं, लोगों को मदद कर रहे हैं। तो उस समय में लोगों ने मुझे गांधी के उपाधि देने लगे, कोई आंधी का उपाधि देने लगे कि आप जो बोलिएगा वही होगा। तो मैंने उस स्टेज पे बोला कि मैं ना गांधी हूँ ना आंधी हूँ, मैं एक मल्लाह का बेटा हूँ, मैं son of mallah हूँ। और वहाँ से वो son of mallah का टाइटल पूरे प्रदेश में या पूरे देश में वो वहाँ से चल पड़ा।
हम्म। 2013 में।
2013 में, 14 में, 14 में सम्मेलन हम करते हैं।
हम्म। 14 में। हम्म।
तो सम्मेलन अच्छा रहा, भव्य रहा। और फिर सब पॉलिटिकल पार्टी हमसे मिलने का कोशिश करता कि मदद लेने के लिए। तो उसके बाद हम राज मैदान के बाद मुजफ्फर यहाँ पे हम लोग कार्यक्रम करते हैं पटना में।
हम्म।
और उस समय मुझे नहीं पता था कि ये अप्रूवल वो दे रहे हैं, वो करेंगे कि नहीं करेंगे। हमें लगा कि बिहार प्रदेश के बड़े नेता हैं, अध्यक्ष हैं, तो वो पूरा कर पाएंगे। तो उस समय में एग्रीमेंट होता है, बात होता है और हम मदद करते हैं लोकसभा में। हमने वहाँ पे कीर्ति आज़ाद को मदद करते हैं, हुकुमदेव नारायण जी को मदद करते हैं, समस्तीपुर में उस समय रामचंद्र पासवान जी थे, सबको मदद करके हम चुनाव जिताते हैं।
पहली बार आपकी narendra modi जी और अमित शाह जी से कब मुलाकात हुई?
narendra modi जी से 2014 में ही दरभंगा के राज मैदान में ही मंच पे पहले, पहला मुलाकात होता है।
हम्म।
और उस अमित शाह जी से उस समय मुलाकात नहीं हुआ।
हम्म।
और उसके बाद दो हज़ार पंद्रह, हाँ यूपी में थे।
हाँ, तब तो अमित शाह यूपी में व्यस्त थे।
तो फिर उसके बाद हम पटना तक आते हैं 2015 में। फिर हमें लगता है कि इस पे उतना ध्यान नहीं दे रहे हैं, तो फिर मैं संगठन पे अपने पूरे प्रदेश में काम करने लगता हूँ।
हम्म।
उस समय तक तो मैं डिस्ट्रिक्ट लेवल पे काम कर रहा था, दो तीन डिस्ट्रिक्ट में हम कमिश्नरी में काम, समस्तीपुर और अगल बगल में थोड़ा फैलाव हो रहा था, लेकिन उतना नहीं हो रहा था।
मधुबनी, दरभंगा, समस्तीपुर तीन में।
हम चौदह तक वहीं पे हम सीमित थे।
पंद्रह में मुझे लगता है कि काम नहीं हो रहा है तो मैं पूरे प्रदेश में काम चालू करता हूँ।
हम्म।
मुझे लगता है कि जब तीन जिला में ऐसा कर सकता हूँ तो पूरे प्रदेश में क्यों नहीं कर सकता हूँ। तो मैं बॉम्बे से रथ वगैरह सब बनाता हूँ, बॉम्बे से लोगों को लाता हूँ, बिहार के लोगों को लाता हूँ और सबको बिहार के हर डिस्ट्रिक्ट में छः दिन सात दिन का कार्यक्रम सेट करा के सब जगह भेजता हूँ। मैं पहले नहीं जाता हूँ। और फिर सबको बीच में हमारी बात को, उद्देश्य को वहाँ पे रखा जा रहा है कि सामाजिक को उत्थान करने के लिए क्या क्या चीज़ ज़रूरी है, बच्चे को पढ़ाना लिखाना ज़रूरी है, आपस में एकता बनाए रखना ज़रूरी है।
हम्म।
तो ये सब विचार को लेकर हम गांव-गांव तक पहुँचाते हैं और लोग हमारे पहुँचा रहे थे।
हम्म।
उसके बाद हम पटना में एक एस के मोमेंट में कार्यक्रम करता हूँ।
हम्म।
वहाँ से फिर डिसीजन होता है कि गांधी मैदान में रैली करना चाहिए। और फिर 2015 में हम आ, कुछ बारह फरवरी या चौदह अप्रैल को हम एक कार्यक्रम करते हैं पटना के गांधी मैदान में। गांधी मैदान में भी उस समय में लाखों, एक लाख से अधिक लोग अपने संसाधन से, अपने खर्चे से लोग आए और काफ़ी वो भी कार्यक्रम बहुत सफल रहा।
हम्म।
और पहली बार ड्रोन कैमरा मैंने इस्तेमाल किया था, उसको लेके बहुत टीवी मीडिया में वो केस वगैरह सब हो गया तो, तो और भी बहुत ज़्यादा।
केस हो गया था।
जी हाँ, पहली बार बिहार में हमने ड्रोन कैमरा का इस्तेमाल किया था, तो तो बहुत हाईलाइट हुआ वो कार्यक्रम।
हम्म। हम्म।
फिर उसके बाद हम लगातार संगठन पे काम करने लगे पूरे बिहार में।
हम्म।
फिर 2015 में चुनाव का समय में आ, बात हुआ कि उस समय में भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री अमित शाह जी थे, तो
हाँ, तो क्या बात है, इस बार अमित शाह से सीधे बात हुई या फिर मंगल पांडे के जरिए हुई?
उन्हीं के थ्रू जरिए बातचीत हुआ।
फिर से मंगल पांडे के जरिए हुआ।
हाँ हाँ, तो वहाँ तक पहुँचने के लिए तो कोई तो जरिया चाहिए।
हाँ हाँ।
तो फिर बात हुआ, फिर हम लोग, उन्होंने कहा कि अभी तो चुनाव का समय है, जो आपसे वादा हुआ उस पर हम लोग ध्यान देंगे।
क्या प्रॉमिस किया अमित शाह ने आपको?
अभी तो कुछ लोगों को, आपके लोगों को टिकट उकट दे के चुनाव उनाव लड़ाइए, जिताइए और आप भी लड़िए और आप मदद कीजिए और आने वाले समय में आपका जो इशू है उस पर हम लोग सरकार में है, काम करेंगे। तो मैं निर्णय लेता हूँ कि मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा, मुझे राजनीति उस समय में नहीं करना था।
क्यों?
तो हम अपने लोग
आप गांधी मैदान में रैली कर रहे हैं, आप प्रदेश में रथ घुमा रहे हैं, संगठन खड़ा कर रहे हैं और आप कह रहे हैं मुझे राजनीति नहीं करनी।
जी। अब उस समय में मेरा इच्छा था नहीं लड़ना, तो मेरे घर के सीट पे गोरा बोरा में मैंने अपने साथ में काम कर रहे थे वो विनोद बम्पर को मैंने टिकट उस समय में दिलाया।
हाँ। कितने टिकट दिए BJP ने आपके कहने पे?
कई टिकट दिए, मतलब निषाद समाज को, हरीश सहनी को दिए, विनोद बम्पर को टिकट दिए, सुगौली में रामचंद्र सहनी जी को दिए, तो कई टिकट वहाँ पे दिए। फिर महागठबंधन में उस समय में भी कई लोगों को टिकट दिया गया।
मतलब आप वो इकलौते व्यक्ति होंगे जिसके कहने पर 2015 में महागठबंधन भी टिकट दे रहा था, NDA भी।
जी जी हाँ,
तो क्या दोनों तरफ क्या प्रॉमिस कर रहे थे आपकी, दोनों लोग मान गए?
बात ये हुआ कि जब हम पहले NDA के साथ हम थे, फिर उस समय में माननीय Nitish kumar जी ने 12 घंटे में अनुशंसा कर देते हैं कि निषाद समाज को जो आरक्षण मिलना है वो कैबिनेट पास कर देते हैं और लाठी डंडा पटना के गांधी मैदान में चलता है और काफ़ी निषाद घायल होते हैं। उसके बाद मैं प्रभावित होकर माननीय नीतीश जी को मैं निर्णय लेता हूँ कि आपको हम मदद करेंगे। पंद्रह टिकट पे प्रशांत किशोर जी से फाइनल होता है कि पंद्रह टिकट आपके लोगों को देंगे और वो बहुत हद तक लोगों को टिकट देते हैं। समस्तीपुर में मोरबा में टिकट दे देते हैं, विद्यासागर निषाद हमारे जिला अध्यक्ष थे, कटिहार में विजय गौरी को टिकट दे देते हैं, तो मेयर थे उनको टिकट दे देते, तो और भी कई जगह टिकट बांट रहे थे।
तो अमित शाह गुस्सा नहीं हुए कि अभी आप हमसे पैक्ट और प्रॉमिस कर रहे थे, अब आप उधर चले गए?
ये उसके बाद, ये उसके बाद पहले हम लोग नीतीश जी से प्रभावित होकर हमने उनको निर्णय लिया कि हम आपके लिए करेंगे, लेकिन पंद्रह सीट हमारे लोगों को दीजिए।
हम्म।
तो उन्होंने
तो सीधे नीतीश जी से डीलिंग हो रहा था या प्रशांत किशोर के जरिए?
प्रशांत किशोर जी के थ्रू, प्रशांत किशोर, तो कुछ लोगों को उन्होंने टिकट दिया।
अच्छा।
टिकट देने के बाद जो उनसे वादा हुआ था कि press conference सर्व करके लोगों को देंगे, तो कुछ लोगों को टिकट दिया, कुछ लोगों को टिकट में अपने लोगों को घुमा घुसा रहे थे।
हम्म।
तो ये सारी चीज़ें कर रहे थे और आ, मतलब जो जगह पे जिनको हम अप्रूवल दे रहे थे उनको नहीं दे के दूसरे किसी को कर रहे थे। तो थोड़ा सा वहाँ पे चलने लगा कि आ, बात संवाद सही से नहीं हो रहा था।
हम्म।
नीतीश जी के टिकट पे लालू जी उस समय इंटरफेयर कर देते थे, तो मुझे गुस्सा लगा कि ये सब क्यों हो रहा है। तो उतने में फिर बात होता है कि भाई नहीं, उनको मदद नहीं करना है।
हम्म।
तो कुछ लोगों को वहाँ से टिकट प्राप्त हो चुका रहता है।
हम्म।
उसके बाद हम निर्णय लेते हैं कि नहीं, भारतीय जनता पार्टी को मदद करना है और वहाँ से लोगों को टिकट हम दिला देते हैं।
हम्म।
और फिर 2014 में 15 में भारतीय जनता पार्टी को मैं पूरा प्रचार करके मदद करके उनको पूरे बिहार में घूमता हूँ और सरकार उनका नहीं बनता है।
विरोधी यही कह रहे हैं कि mukesh sahni का क्या है कि अभी यहाँ है अभी वहाँ है, नीतीश के साथ थे NDA में चले गए, यूपीए के साथ थे NDA में थे।
नहीं देखिए, हम किसी के साथ नहीं थे, हम किसी के साथ नहीं थे, हमारे सामाजिक संगठन था।
हाँ। हाँ।
और रहा कि जो आप बात कहिएगा बोलिएगा उसको फुलफिल नहीं कीजिएगा तो हम आपके साथ क्यों रहें।
हम्म।
मैं हमेशा ये स्टैंड हमेशा मैंने अपनी ज़िंदगी में लिया हूँ और आगे और आगे भी लूँगा कि अगर आप वादा किए, अगर आप बात कर रहे हैं कि ये करना है तो ये करना है।
हाँ, जो वायदा किया उसे पूरा करो। हम्म। तो अभी BJP से गठबंधन में क्या तय हुआ? रिजर्वेशन की कुछ बात तय हुई है?
रिजर्वेशन पे भी बातचीत हुआ कि वो समय रहते हुए सारा चीज़ होगा, क्योंकि ये बड़ा प्रक्रिया है आरक्षण वाला। अभी हम लोग रहा कि अभी सामाजिक न्याय के
पर Nitish kumar ने कमिटमेंट दिया है, क्योंकि गठबंधन में तो Nitish kumar भी हैं।
नीतीश जी से भी हम मुलाकात किए हैं और नीतीश जी ने बोला कि बहुत मजबूती से आप लड़ाई लड़ रहे हैं, जो समाज को लड़ाई लड़ रहे हैं उस किए हैं, पहुँचाएँ आगे, अगला जनरेशन आप हो, अगला पीढ़ी आप हो, और ये लड़ाई को अंजाम दो, आगे बढ़िए। और जो
लेकिन नीतीश जी ने कोई क्लियर वर्ड्स में कमिटमेंट नहीं दिया,
नहीं, इस पर हमने चर्चा नहीं किया, नीतीश जी से नहीं किया, केंद्र में,
नहीं किया। कई लोग बोले कि mukesh sahni का Nitish kumar से बहुत नहीं बनता है, BJP से जमता है, नीतीश से कम जनता जमता है, क्योंकि ओबीसी समाज से एक लीडर उभरेगा तो उन्हीं की सत्ता को चुनौती है।
क्योंकि ऐसी बात नहीं, नहीं ऐसी बात नहीं है।
नहीं, मैं ये नहीं मानता हूँ। और जब भी मौका मिला मैं नीतीश जी से मिला हूँ, उन्होंने भी मुझे काफ़ी रिस्पेक्ट किया, मैं भी उनको काफ़ी रिस्पेक्ट दिया।
अच्छा,
मैं हमेशा उनको अपने गार्जियन के तौर पे मानूंगा क्योंकि उनसे
तो जब आप ये RJD से हटे तो JDU के बजाय BJP के साथ गए, इसकी क्या वजह रही?
नहीं, BJP ऐसे नहीं, हमारे पास जहाँ से फ़ोन आया, जिनसे बात करना था मैंने JDU से भी हुआ, बातचीत हुआ, लेकिन इस मुद्दे पे नहीं हुआ।
अच्छा, JDU से रीच आउट नहीं किया किसी ने?
और मैं तो NDA का पार्ट बना हूँ, मतलब मैं NDA का पार्ट बना हूँ।
हाँ, ये बात भी सही है। हम्म।
मैं BJP भी हमारे साथ है, JDU भी है, और हम गृह मंत्री साहब से भी मिले, उनसे का भी आशीर्वाद लिया, तो मैं माननीय नीतीश जी से भी आशीर्वाद लिया हूँ।
हम्म। हम्म।
और मैंने निर्णय लिया कि माननीय नीतीश जी को बिहार में मुख्यमंत्री बनाने का जो मुहिम है उसमें जितना हो सकता है उसमें मेरा सहयोग हो और बनाए, और उनके हाथ के नीचे रहकर मैं उनसे बहुत कुछ सीखूँ, ताकि आने वाले समय में बिहार प्रदेश के बारह करोड़ लोगों के लिए काम करे।
हम्म। हम्म। आपने एक फिल्म बनाई थी एक लैला तीन छैला।
जी।
लोग कह रहे हैं कि बिहार की अभी यही स्थिति है, बिहार का वोटर है, सब उसको लैला की तरह मान रहे हैं, और छैला की जगह वो लोग कह रहे हैं छलिया, कि सब छलते हैं हमको।
हम्म, हम्म,
एक उन्होंने कहा कि NDA का गठबंधन, दूसरा यूपीए का गठबंधन, और तीसरा वो जो इलेक्टोरल टैली में दिखता है अन्य।
हम्म,
अब अन्य में भी कई हो गए हैं।
हम्म,
एक आ, रालोसपा का मोर्चा है, जिस मोर्चे से आप बातचीत कर रहे थे कि डिप्टी सीएम बनाइए, ऐसा बताया गया, आएंगे अभी इस पे।
हम्म, नहीं नहीं नहीं, ये सब
एक मोर्चा पप्पू यादव का मोर्चा है। तो ये एक लैला तीन छैला वाला क्या चक्कर है?
देखिए, सब इंटरेस्ट रखते हैं कि बिहार में बारह करोड़ का जनता है, युवा है, सबके लिए सेवा करने के लिए, राजनीति में आने के लिए, और सब अपने विचार के साथ लोगों को आगे बढ़ाने का कोशिश करेंगे।
हम्म।
हर पॉलिटिकल पार्टी का ये सोच होगा।
आपका उपेंद्र कुशवाहा के साथ बातचीत चल रहा था?
हमेशा रहा
पप्पू यादव के साथ?
रहा बातचीत।
पप्पू यादव का ये कहना है lallantop को दिए interview में कि उपेंद्र कुशवाहा आए, बोले आप लड़िए हम लड़िए, और सीएम आधा आधा साल, ढाई ढाई साल सीएम। बोले फिर कुछ दिनों बाद उपेंद्र कुशवाहा आए, बोले आप रहने दीजिए, ढाई साल उपेंद्र कुशवाहा सीएम, ढाई साल mukesh sahni सीएम। ऐसी कोई फॉर्मूले पे बात हो रही थी?
बात करने के लिए कर रहे थे, लेकिन ठोस ऐसा कोई बात नहीं हुआ। हाँ, उन लोगों ने ऑफर किया ढाई साल का सीएम का।
किसने ऑफर किया?
शायद उपेंद्र जी शायद बोले होंगे, याद नहीं मुझे।
अरे आपको मुख्यमंत्री का पद ऑफर हो रहा है, आप कह रहे हैं याद नहीं है।
अभी मुझे पता था कि वहाँ मुख्यमंत्री बनना ही नहीं है।
अच्छा, तो हवा हवाई है, कुछ भी पांच साल भी बोल दो।
ठीक है, हवा हवाई में चल रहा है, ठीक। हाँ, तो मुख्यमंत्री वहाँ तो बनना नहीं है, और मुझे उतना भी अनुभव नहीं कि मैं बिहार का मुख्यमंत्री बनूं।
हाँ,
मुझे बिहार
तो डिप्टी सीएम की लेकिन आपकी दावेदारी थी, तब भी आप पहली बार विधायक बनते हैं।
डिप्टी सीएम के लिए था। हाँ, पहली बार विधायक बनता और डिप्टी सीएम के लिए मैं प्रिपेयर था कि मैं एक काम कर सकता हूँ। मुझे मालूम है कि
तेजस्वी बन सकते हैं पहली बार में, तो हम क्यों नहीं बन सकते?
हाँ, कह सकते हैं। और मैं पार्टी के अंदर में बहुत सारे लीडर होते हैं, उनके राय विचार लेके करेंगे, और जवाबदेही राष्ट्रीय जनता दल रह रहे हैं, और सब हमें तो सेकंड मैन में ही हमें काम करना है।
हाँ। हम्म। जी। हम्म।
वो फर्स्ट तो किसी को बनाएंगे नहीं या देंगे नहीं, ये राष्ट्रीय जनता दल का इतिहास है।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
तो हम लोग तो कई बार बोले कि भाई सीएम बदलना चाहिए, कांग्रेस पार्टी से हो या आप ही के पार्टी से हो तो बेहतर।
हम्म। कौन हो सकता था?
बहुत सारे हैं। और उस पर उस पर हम क्या राष्ट्रीय जनता दल,
जैसे? अरे आप बोले ना कि हमने कहा बदलना चाहिए, बहुत सारे लोग थे, कौन?
मैंने मीरा कुमार का नाम दिया कि कांग्रेस पार्टी से उनको बना दिया जी।
हाँ। और कांग्रेस काफी गंभीरता से कुछ समय तक इस नाम पर विचार भी कर रही थी।
और ये नाम पहले मैं ही ने लॉन्च किया है।
अच्छा।
प्रशांत किशोर जी से भी अगर आप बात करेंगे तो पहला नाम मेरा ही सुझाव था कि मीरा कुमार जी का होना चाहिए और एक उनको मैंने जितना
हम्म। पर मीरा कुमार जी के लिए कई लोग कहते हैं कि वो तो दिल्ली ब्रांड की नेता हैं, ब्यूरोक्रेट रही, बाबू जगजीवन राम की बेटी हैं, तो एक लेगेसी थी, लेकिन बिहार के हर जिले में उनका प्रभाव हो, उनका डायरेक्ट काडर कुछ हो, इन्फ्लुएंस हो, वैसा नहीं था।
नहीं देखिए, ये किसी का संपत्ति नहीं है कि हमारे पास ही रहना चाहिए, ये मेरे पास ही रहना चाहिए।
हाँ, कोई भी आके क्लेम कर सकता है।
बिहार का सीएम बनना या डिप्टी सीएम बनना किसी का संपत्ति नहीं है, बिहार के जनता के लिए काम करना है, ठीक है।
हम्म। हम्म।
और मैं जिस हिसाब से मैं उनके बारे में जानता था, जितना भी जाना कि वो बिहार को बेहतर लीड कर सकते थे, तो मेरे से अगर नाम पूछा गया तो मैंने अपना सुझाव दिया,
हम्म। हम्म, हम्म। और किसका नाम चल रहा था?
मेरे तरफ से ही वहाँ पे दिया। उसके बाद राष्ट्रीय जनता दल में बहुत सारे लीडर हैं, तो उसमें बात होना चाहिए था। मतलब मैं
कौन लीडर है वहां? तो सब परिवार में ही बहुत सारे लीडर हैं।
परिवार परिवार में तो मुझे क्लियर था कि Tejashwi yadav जी को ही क्लियर करेंगे।
अच्छा।
उसके अलावा परिवार के बाहर अगर जाते हैं तो हम चाह रहे थे कि पार्टी में अपना वो निर्णय ले, मैं एक अपना निर्णय क्यों थो थोपूं।
अच्छा। अच्छा, निर्णय से याद आया, जैसे जब आप press conference से गुस्से में निकले तो फिर तेजस्वी ने आपको फोन नहीं किया?
जी नहीं,
हाँ कि आइए बैठते हैं बात करते हैं, कुछ नहीं।
नहीं जी नहीं।
तो अच्छा, उनको पहले से ही पता था कि आप जा रहे हैं तो जाने दें।
अब उनको क्या पता था, मुझे नहीं मालूम।
पर कांग्रेस जिसकी आप इतनी पैरवी कर रहे थे कि मीरा कुमार का नाम सुझा रहे हैं, तेजस्वी से कह रहे हैं कि कांग्रेस को गठबंधन में होना चाहिए, उनकी तरफ से कोई फीलर नहीं आया?
हम्म।
शक्ति सिंह गोहिल या किसी और ने किया हो?
नहीं, उधर से ज़्यादा बात नहीं हुआ, लेकिन मदन मोहन जी का फ़ोन आया था, कांग्रेस पार्टी के।
आ, मदन मोहन कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जी।
जी हाँ, मदन मोहन जी का फ़ोन आया था, लेकिन बातचीत ज़्यादा नहीं हो पाया। नेटवर्क सही नहीं रहने के बाद अलावा मतलब बहुत ज़्यादा बात
नहीं नहीं, नेटवर्क तो वैसे ही गड़बड़ हो गया है तो।
नहीं, मैं उस समय काफ़ी बिजी था। जब भी उनका फ़ोन आया, फ़ोन के पास मैं नहीं था, पूरे प्रदेश से फ़ोन आ रहा था, क्या हो गया, क्यों हो गया, तो उतने में मदन मोहन जी का भी फ़ोन आया और मेरा ज़्यादा उनसे बातचीत नहीं हुआ।
हाँ।
बात हुआ कि करेंगे फ़ोन, उसके बाद समय नहीं मिल पाया और उसके बाद हम अपने दूसरे प्लॉटिंग पे निकल गए।
समय नहीं। अच्छा।
और इसमें जितना गलती तेजस्वी प्रसाद यादव का या राष्ट्रीय जनता दल का है, उससे कई गुना ज़्यादा हम मानते हैं कि कांग्रेस पार्टी का भी है, क्योंकि मैं जिनके लिए मैं इतना पैरवी कर रहा था, जिस जितने मैं लड़ रहा था, लेकिन वो हमारे लिए नहीं लड़े।
बिल्कुल। जिनके लिए आप लड़ रहे थे वो आपके लिए नहीं लड़े।
मैं दो रोज पहले तक मैं दिल्ली जाता हूँ, जब मुझे पता चलता है कि कांग्रेस पार्टी को गठबंधन से बाहर निकाला जा रहा है, तो मुझे पटना के एक बड़े पत्रकार, एक चैनल है, कि उन्होंने बोला कि नेताजी ये अभी गठबंधन तुम ही संभाल पाओगे, तुम इसमें कुछ करो,
तो दिल्ली जाके किससे मिले आप?
तो मैं दिल्ली यहाँ से मैं भागता हूँ और मैं शक्ति सिंह गोहिल जी से मिलता हूँ, उनसे बात रखता हूँ
शक्ति सिंह गोहिल गुजरात कांग्रेस के बड़े नेता हैं और बिहार के प्रभारी हैं संगठन के।
और उनसे बात रखता हूँ कि सर दो चार सीट इधर उधर करके आप लोग कीजिए और गठबंधन तोड़ना अच्छा नहीं है।
हम्म। शक्ति सिंह गोहिल ने आपको बताया नहीं कि सीट तो इधर हो रहा है लेकिन आप ही का हो रहा है।
हाँ तो उन नहीं मुझे ये नहीं बताया।
हाँ।
तो मैं बोला कि ज़रूरी गिरे तो दो चार सीट हमसे ले लीजिए, लेकिन गठबंधन नहीं तोड़िए और साथ हम लोग चलेंगे।
हम्म।
तो उन्होंने बोला नहीं मुकेश भाई आप टेंशन मत लो, जो भी होगा बात होगा, आप कुछ भी निर्णय मत लो और मेरे साथ रहो और अगर ऐसा होगा तो हम लोग अलग गठबंधन बनाएंगे। दो दिन पहले की बात है। फिर मैं पटना आता हूँ और मैं एयरपोर्ट पे ही मैं बैठ देता हूँ कि अगर ज़रूरी गिरे हमारे सहयोगी को तो दो चार सीट हम अपने में से दे सकते हैं, लेकिन ये गठबंधन अटूट रहेगा। मैं देता हूँ और फिर मैं पटना में रहता हूँ। तो लोकसभा के समय में भी ग्यारह सीट फाइनल करने के बाद नौ सीट किया जाता है कांग्रेस पार्टी का, और उस समय में भी Tejashwi yadav ने कांग्रेस पार्टी को हमारे सामने में, उपेंद्र जी के सामने में कह देते हैं कि आप अकेले से पूरा बिहार में चुनाव लड़ जाइए।
हम्म। हम्म। हाँ, ये आपने ठीक जिक्र किया क्योंकि मेरा अगला सवाल यही था कि आपके गठबंधन में तो उपेंद्र कुशवाहा भी थे, वो ऐसे जब बेआबरू होके कूचे से निकले तब आपने नहीं कहा कि नहीं ये गलत हो रहा है इनके साथ?
हाँ। हम्म।
आप लोगों को ये नहीं लगा कि आज इनके साथ हो रहा है कल हमारे साथ हो सकता है?
मैंने उन समय में भी मैंने पहल किया, तेजस्वी को बोला कि ये अच्छी बात नहीं है, गठबंधन से हमारे साथ ही जा रहे हैं।
हम्म।
मांझी जी के समय में भी मैंने कहा, और बिहार में मांझी जी, उपेंद्र कुशवाहा जी और मैं, हम लोग हमेशा साथ में रहे हैं।
हम्म। हम्म।
दिल्ली तक जा लोग, कोरोना से पहले मार्च में हम दिल्ली तक जाते हैं।
लेकिन अब आप लोग बट गए, उपेंद्र जी अलग मोर्चा बना रहे हैं, मांझी जी JDU में चले गए आप,
ठीक है, सबका अपना अपना पार्टी है, सबका अपना अपना निर्णय है, लेकिन हम जब थे तब तक हम लोग साथ रहे। आ, मतलब मार्च में अभी बहुत दिन से बातचीत नहीं हुआ, जब से हम बातचीत अभी जब हम NDA में हैं और अभी अगला भी बहुत बिजी है, मैं भी काफ़ी बिजी हूँ, तो बातचीत वगैरह सब नहीं हुआ।
और मधुर संबंध अभी भी हैं, चुनाव बाद फिर जुटेंगे। हाँ। अच्छा, ये बताइए कि पार्टी बनाने का ख्याल कैसे आया? आप तो सामाजिक संगठन की सब राजनीति कर रहे थे, 2018 में पार्टी बनाया आपने।
मैं जी हाँ, मैं 2017 में मैं बिहार में संगठन चुनाव हारने के बाद मैं उत्तर प्रदेश तक मैं संगठन को फैलाव किया।
हम्म।
उत्तर प्रदेश में भी मैंने अपने समाज को जोड़ने के लिए बहुत काम किया, रथ यात्रा वगैरह सब निकाला, सारे लोग साथ में रहे।
जी।
उसके बाद हम कुछ इशू को लेके, फिशरमैन का इशू को लेके बिहार में बहुत सारे समस्या था, उसको लेके हम अनशन पर बैठते हैं गर्दनी बाग में 2017 में, मार्च का महीना, अप्रैल का महीना था, और मैं सात दिन तक अनशन में बैठता हूँ।
हम्म।
और पहली दि, दिन मतलब टीवी मीडिया का थोड़ा फोकस होता है, लोग पूछते भी हैं, दूसरे रोज होते होते धीरे धीरे कम हो जाते हैं, और सरकार के तरफ से या जहाँ से भी कोई भी मतलब उस पर ज़्यादा ठोस पहल नहीं करते हैं। और मुझे लगता है कि मैं सात दिन तक भूखा हूँ, मुझे कोई पूछ नहीं रहा है, और मैं काफ़ी उस समय में ये था, तो मुझे लगा कि नहीं, आपके पास भी पावर होना चाहिए, आप दूसरे के पीछे घूम घूम रहे हैं और आपके पास पंद्रह परसेंट वोट बैंक है बिहार में, बाईस उपजाति है निषाद समाज के फिशरमैन को, और ये तकरीबन पंद्रह परसेंट से अधिक वोट बैंक है, अति पिछड़ा का एक बड़ा चंक है बिहार में, तो इसको आप एक अपनी एक पॉलिटिकल पार्टी बना के और आप बिहार में अपने विचारधारा को ज़मीन तक पहुंचा सकते हैं।
हम्म।
तो मैंने 2017 में ही निर्णय लिया कि नहीं, हमें अभी राजनीति करना है, पॉलिटिकल पार्टी बनाना है।
हम्म।
और फिर अनशन पे तो सरकार की तरफ से बात नहीं होता, लेकिन उपेंद्र कुशवाहा उस समय में केंद्र में मिनिस्टर थे, वो आके अनशन तोड़ते हैं और तोड़ते इसलिए कि हम बच जाए, ठीक है।
हम्म।
तो
तब तक वो भी, उनको भी पता था कि अब NDA से नाता टूटने वाला है, तो ये भविष्य की जुगलबंदी की तैयारी थी।
वो मुझे नहीं आइडिया था इस सब चीज़ का, इतना पुराना नहीं नहीं अभी इतना 2017 नहीं
आइडिया आपको सब है। दरभंगा का लड़का जाके मुंबई में झंडा गाड़ रहा है और आप कह रहे हैं कि हमको ये आइडिया नहीं था, वो नहीं था।
राजनीति में मुझे उस समय में ज़्यादा जानकारी नहीं था, तो उन्होंने अनशन में तोड़े और फिर मैं उसके बाद मैं पूरे बिहार में फिर से मैं संगठन के लिए मैं पूरे प्रदेश में अलग अलग प्रखंड में काम करता हूँ, बड़े बड़े रैली करता हूँ और बस यात्रा निकालता हूँ बिहार में और सारे चीज़ मैं करके चार नवंबर को पटना के गांधी मैदान में लाखों निषाद को एक जगह खड़ा करके मैं पार्टी का नाम का घोषणा करता हूँ और एक पॉलिटिकल पार्टी का नाम देता हूँ मैं Vikassheel Insaan Party वीआईपी, जो आ, हमारे आने वाले समय में हम बिहार में राजनीति करेंगे।
हम्म।
अपने
और ये आपका बड़ा कैची सा एक नारा है, अब अपने हक अधिकार के लिए आवाज़ बुलंद करने वाला हर इंसान बनेगा वीआईपी है, वेरी इंपॉर्टेंट पर्सन।
जी जी
तो फिर आपने वीआईपी पार्टी बना ली, तो ये कब तय हुआ कि ये पार्टी यूपीए में जाएगी, NDA में नहीं जाएगी? उसके लिए किस कौन रीच, किसने रीच आउट किया, किसने आपसे कांटेक्ट किया?
नहीं, उस समय पार्टी बन गया और अचानक सब चल ही रहा था, लोकसभा का तैयारी चल रहा था।
तो तेजस्वी ने आपको फोन किया?
नहीं, उनके लोग हमारे से संपर्क में आए, जगदानंद सिंह जी संपर्क में आए, उससे पहले अब्दुल बारिक सिद्दीकी जी संपर्क में आए, प्रदेश अध्यक्ष।
जगदानंद सिंह अभी प्रदेश के अध्यक्ष हैं RJD के।
उनसे पहले अब्दुल बारिक सिद्दीकी जी हैं जो उनके बड़े नेता हैं अल्पसंख्यक में।
फिर आपकी तेजस्वी से मुलाकात हुई या लालू जी से?
तेजस्वी से पहले मुलाकात हो, होता है और अब्दुल बारिक सिद्दीकी जी के आवास पे मुलाकात होता है और उनका इच्छा होता है कि हमारे साथ गठबंधन में आइए और तीन सीटें मिले।
हम्म। तीन सीटें मिली आपको। आप दरभंगा मांग रहे थे, वो क्यों नहीं मिली?
बात हुआ था लालू जी से जब हम मिले थे, लालू जी से मिले थे, बात हुआ कि दरभंगा ठीक है आप लड़िए, और फिर लास्ट मोमेंट पे उन्होंने कहा कि नहीं दरभंगा नहीं दे सकते हैं और अब्दुल बारी सिद्दीकी जी को हम देना चाहते हैं, और वो भी रिडीड हो गए कि हमको दरभंगा में ही लड़ना है।
फंसा कहाँ बात?
और मैंने देखा कि अब्दुल बारी सिद्दीकी जी का बहुत बड़ा योगदान है इस गठबंधन में लाने का, तो मैं उनके लिए फिर वो सीट छोड़ देता हूँ।
पर आपकी तैयारी तो दरभंगा की थी, आप खगड़िया चले गए।
तैयारी था, लेकिन लास्ट मोमेंट पे मेरे सहयोगी मेरे पर प्रेशर बना रहे थे और प्रेशर बना रहे थे उनके लिए जिन्होंने मुझे गठबंधन में साथ शामिल कराया, उनके घर पे हमारे तेजस्वी जी से मुलाकात होते हैं, अब्दुल बारी सिद्दीकी जी मुंबई में आके हमसे मीटिंग करते हैं, तो हमने देखा कि चलो ठीक है हम कहीं और से भी लड़ लेते हैं।
हम्म। हम्म।
अभी उन्होंने कहा, इच्छा जाहिर किया एक बार हमें लड़ने चाहिए, प्रेशर बनाया गया, तो मैं एग्री कर लिया कि नहीं ठीक है हम खगड़िया चले जाते। मैं तो पहले इंटरेस्ट नहीं ले रहा था कि चुनाव लड़ने का, तो लालू जी ने कहा कि नहीं गलत मैसेज चला जाएगा, आप चुनाव लड़ो ही।
हम्म।
न तो मैंने निर्णय ले लिया था, टीवी में बाइट दे दिया था कि मैं चुनाव नहीं लड़ूंगा।
तो लालू जी ने अभी कोई संपर्क नहीं किया रांची से कि गलत मैसेज जा रहा है, साथ रहिए?
नहीं, अभी बातचीत नहीं मेरा।
नहीं किया। 2019 में आप खगड़िया से लोकसभा का चुनाव लड़े और अब 2020 में विधानसभा चुनाव है।
जी।
ग्यारह सीटें आपके आपकी पार्टी को मिली हैं NDA गठबंधन में।
जी।
उन ग्यारह में से कैंडिडेट के नाम में mukesh sahni का नाम किस सीट के सामने होगा?
आ, मेरे पास एक एमएलसी का भी सीट है और अभी हमने निर्णय ग्यारह प्लस वन और मैंने अभी तक कंफर्म निर्णय नहीं लिया कि मैं चुनाव लड़ूंगा या नहीं लड़ूंगा।
ग्यारह प्लस वन।
माननीय नीतीश जी से भी मुलाकात हुआ तो उन्होंने कहा कि नहीं तुम चुनाव लड़ो मजबूती से, आप जहाँ से चाहोगे वहाँ से चुनाव लड़ सकते हो और चुनाव लड़ के आप आइए, स्वागत होगा पूरा अच्छे तरीके से।
हम्म।
तो अभी मैं उस पर मैं विचार करूँगा, लेकिन संभवतः है कि मैं चुनाव लड़ूँ और सिमरी बख्तियारपुर से लड़ूँ।
सिमरी बख्तियारपुर से चुनाव।
जी।
अच्छा, मेरा आखिरी सवाल mukesh sahni जी, आ, ये संतुलन जो है सियासत का और सिनेमा का, ये कैसे साधते हैं आप? वहाँ पर अपनी कंपनी बना रहे हैं, आपने एक फिल्म प्रोड्यूस की, तो वहाँ पर अभी कैसे एक्टिव है मुंबई में?
नहीं, मैं जब मैं बिहार में कनेक्ट हो गया तो 2015 तक मेरा देख रेख रहा मुंबई में। 2016 में मैं मुंबई के सारे कारोबार को मैं शॉर्ट कर दिया और अपने जो सहयोगी लोग थे पार्टी ऑफिस में काम कर रहे थे संगठन सॉरी कंपनी में, उन लोगों को हैंड ओवर कर दिया। और मैं अभी मैं मुंबई के कंपनी से मेरा कोई वास्ता नहीं है और सबको मैंने हैंड ओवर कर दिया है।
ये आप ये बोल रहे हैं, सब दर्शक सोच रहे हैं कि मुकेश भैया मुंबई से यहाँ नेतागिरी करने आए हैं, साथ में मुंबई से हीरो हीरोइन आएगा प्रचार करने, तो वो निराश नहीं हो जाएगा? हीरो हीरोइन दोस्त हैं आपके?
नहीं, कुछ लोग हैं
कौन है?
अभी सब का कहाँ
अरे सब दर्शक जानना चाहते हैं आपके व्यक्तित्व के बारे में।
वो उतना भी कोई खास दोस्त नहीं है क्योंकि अभी पाँच साल से लगातार मैं बिहार में हूँ, ज़्यादा मेरा मुंबई जाना आना होता नहीं है।
हम्म। अरे आप तो फिल्में प्रोड्यूस करने लगे थे, हमने सुना प्रोड्यूसर्स के तो सबसे पक्के दोस्त होते हैं।
नहीं, लेकिन हम बिजनेस व्यू से मैं काम कर रहा था और मैं ज़्यादा, क्योंकि मैं तो पहले संघर्ष करके 2012 तक तो मैं काम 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 अपने तरक्की के लिए मैं जूझते रहा।
हाँ। हम्म।
फिर दो साल मौका मिला कि उसी समय में फिल्म प्रोड्यूस करने का, और मैं अपने काम से मतलब रखता था, ज़्यादा मेरा ये नहीं है।
हम्म।
हाँ, बहुत सारे
फिल्म चली नहीं ज्यादा कि चली?
फिल्म उतना नहीं चला और ज़्यादा कम भी नहीं चला, मतलब ठीक ठाक रहा, लेकिन इनकम नहीं हुआ, लॉस नहीं, उसके बाद नहीं किया क्योंकि मूवी
हम्म। फिर आगे कोई प्रोड्यूस की नहीं? भोजपुरी फिल्में खूब बनती हैं, उसमें दिलचस्पी है आपकी भोजपुरी या मैथिली फिल्मों में?
भोजपुरी पिक्चर था, भोजपुरी पिक्चर था, हाँ भोजपुरी पिक्चर था, हाँ, लेकिन मैंने अच्छे से बनाया था तो, लेकिन बिजनेस नहीं हुआ, इसके कारण फिर मैं आगे प्लान नहीं किया क्योंकि हाँ तो कुछ
अच्छा, ये एक छैला तीन, एक लैला तीन छैला भोजपुरी था। अच्छा, आगे कोई इरादा है भोजपुरी या मैथिली में फिल्में बनाने का?
नहीं, आगे हिंदी फिल्म बनाऊंगा।
हिंदी फिल्म बनाएंगे, तो सियासत भी करेंगे और सिनेमा भी करेंगे।
हाँ जी हाँ। नहीं, मैं हिंदी फिल्म बनाऊंगा और मेरी अपनी जो जीवनी है, मैंने जो संघर्ष करके यहाँ तक पहुँचा, तो हमारी कहानी के ऊपर हम एक फिल्म बनाएंगे।
अच्छा, son ऑफ मल्लाह की बायोग्राफी होगी।
जी हाँ, son of mallah के ऊपर होगा फिल्म।
अच्छा, एक अ, सवाल अ, दर्शकों को जब पता चला कई हमारे कि आप इंटरव्यू करने जा रहे हैं, उन्होंने कहा कि क्या mukesh sahni ये कह सकते हैं कि वो अब एक गठबंधन के साथ स्थायी भाव से रहेंगे, कि अब NDA में आ गए तो कुछ दिन टिक के NDA में रहेंगे, ऐसा ना हो कि साल भर बाद फिर किसी पाले में खड़े हों?
और आ, मैं आप जनता को भी भरोसा दिलाना चाहता हूँ, आपको भी भरोसा दिलाना चाहता हूँ कि मैं NDA में हूँ और बहुत लंबा समय तक रहूँगा। और मैं कभी भी, मेरा जो उद्देश्य है, जो मेरी विचारधारा है, जो बिहार के लिए मैं सोचता हूँ, उसमें कभी भी कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा।
हम्म। हम्म। कोई कंप्रोमाइज नहीं होगा। चिराग पासवान भी यही कहते थे कि मैं NDA में हूँ पर NDA में नहीं हूँ।
जी।
चिराग पासवान से मिले हैं आप?
दो हज़ार पंद्रह में ही मुलाकात हुआ है।
अच्छा।
जी हाँ। और मैं अभी परसों
लोगों ने कहा कि चिराग गए तो आपके लिए रास्ता बन गया।
हो सकता है।
भविष्य में किसी गठजोड़ की संभावना उनके साथ?
नहीं, मैं तो NDA का पार्ट हूँ और NDA में किनको आना है किनको नहीं रहना है वो मैं
वो तो ये कह रहे हैं वो भी मैं भी NDA का पार्ट हूँ दिल्ली में।
हाँ तो मैं मैं ये तो डिसाइड नहीं कर सकता। हम एक छोटे पार्टी हैं, छोटे प्लेयर हैं, तो हम गठबंधन में किनको आना है किनको जाना है उस पर इतना अभी मैं अधिकार क्षेत्र में नहीं हूँ।
अच्छा। Nitish kumar लगभग पंद्रह साल से बीच का अगर जीतन राम मांझी का कार्यकाल छोड़ दें तो बिहार के मुख्यमंत्री हैं।
जी। जी।
आपको लगता है कि उनके कार्यकाल में कुछ कमी रह गई?
कमी तो ढूंढेंगे तो कमी निकल जाएंगे, लेकिन मैं मानता हूँ कि जो
आप तो बता ही रहे थे इस गठबंधन में आने से पहले कमियां, तो अब नहीं बता रहे हैं आप?
जी नहीं, अभी आप, हमने आपको कहा ना कि आप कमी ढूंढिएगा तो
नहीं, तब तो आप ढूंढ रहे थे ना, आप पिछले दो साल से बता रहे थे कि मुख्यमंत्री ने ये नहीं किया वो नहीं किया,
जब आप जब आप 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 विपक्ष में होते हैं तो विपक्ष विपक्ष में आप होते हो तो उसका एक आप सत्ता में जो बैठे हैं उनका आप तीसरी आंख बन के रहते हो और आप गलती ढूंढते हो और अपनी सरकार को बताते हैं कि ये काम आप कीजिए।
तब कमी दिखता है। हाँ। हाँ।
अटल बिहारी वाजपेयी जी ने का ही लाइन है कि उन्होंने कहा कि विपक्ष जो होते हैं वो हमारी तीसरी आंख है।
हाँ।
तो हम एज ए बिहार के लिए और हम माननीय नीतीश जी के लिए तीसरी आंख थे और मैं उनको गलती ढूंढ ढूंढ के बता रहा था कि ये गलती है, इसके ऊपर आप काम कीजिए।
हाँ।
अभी अभी मैं सहयोगी हूँ, NDA का पार्ट हूँ।
गलती अभी भी बताते हैं, सार्वजनिक नहीं बताते हैं।
अभी भी अगर गलती अगर कुछ हमें नजर आएंगे तो हम पर्सनली बैठ के मिलके बात करेंगे कि सर इस पे, हाँ अभी मैं एक्सेस हो गया घर में, अभी मैं बताऊंगा कि सर मछुआरा समाज के लिए ये योजना पे काम करने की आवश्यकता है।
एक्सेस हो गया है आपको।
और
अच्छा ये बताइए मुकेश जी कि जैसे आपने इतनी जाके मुंबई में तरक्की की, मुझे उम्मीद है कि फिल्म इंडस्ट्री में आपसे ये भेद नहीं हुआ होगा कि आप अमुक जाति के हैं या अमुक धर्म के हैं तो काम मिले नहीं, ऐसा तो नहीं होता फिल्म इंडस्ट्री में, जितनी मेरी जानकारी है कास्ट के बेस पे नहीं होता है।
जी। कास्ट के बेस पे जी।
कई लोग ये कहते हैं कि ये जाति कैसे जाएगी अगर हर आदमी कास्ट के बेस पे हर चीज़ मांगेगा, हमें तो एक ऐसा समाज बनाना है ना जहाँ पे कास्ट आइडेंटिटी गौड़ हो जाए।
हम्म। नहीं देखिए, कुछ ढांचा पहले से बना हुआ है, जैसे आरक्षण दिया जा रहा है, कास्ट बेसिस पे दिया जा रहा है कि कुछ लोग बहुत पीछे छूट गया, उनको आगे बढ़ाने के लिए या बराबरी में लाने के लिए उनको रिजर्वेशन का सहारा दिया गया।
हम्म। हम्म।
तो ये सारी चीज़ें हैं तो उनको वो बेनिफिट मिलता है।
हम्म।
तो अभी भी है कि आप जो एक समूह है वो आप वहाँ पे रहेंगे तो आपके ऊपर सरकार या कोई भी लोग फोकस करते हैं। तो हर व्यक्ति का हाँ, सरकार के प्रति मतलब पूरे बारह करोड़ जनता के ऊपर उनकी नज़र होना चाहिए और हर जनता को अपनी सरकार से उम्मीद रखना चाहिए, चाहे राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार हो।
प्रेशर ग्रुप वाला मामला है। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसमें जैसे हम अभी पहले विपक्ष में थे या हम नॉन पॉलिटिकल थे, तो हम उम्मीद रखते थे कि हमारी बात को माननीय मुख्यमंत्री जी माने, माननीय प्रधानमंत्री जी माने, और मैं वहाँ पे कोशिश कर रहा था कि काम हो।
हम्म।
अभी मैं एक राजनीतिक दल बन गया हूँ, तो मेरा ये काम रहेगा कि मैं खुद करूँ, लेकिन उस पावर में पहुँचूँ।
हम्म।
और जब तक उस पावर पे नहीं पहुँचे तो हमारे साथ जो सहयोगी हैं उनके साथ मैं चाहूँगा कि अच्छे संबंध बना के वो काम कराने का कोशिश करूँगा।
चलिए, आप सुन रहे हैं वीआईपी यानी कि Vikassheel Insaan Party के अध्यक्ष mukesh sahni को, जो खुद भी पद के दावेदार हैं और NDA गठबंधन का हिस्सा हैं 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में। इस पूरी बातचीत के बारे में, mukesh sahni के पॉलिटिकल स्टैंड के बारे में, बिहार की सियासत के बारे में आपकी जो भी राय हो ज़रूर बताइए। संवाद चलते रहना चाहिए क्योंकि हमारा और आपका गठबंधन स्थायी है। एजेंडा बिल्कुल क्लियर है, डेमोक्रेसी को मजबूत करना है। आप देख रहे हैं The Lallantop.